हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको Kindergarten से लेकर 12th क्लास तक के सारे वीडियोस और पूरी एग्जाम की तैयारी आपकी बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाई जाती है। जैसा कि आज हम आपको कक्षा 7 संस्कृत में आपका नया जो पाठ है नवम पाठ ahamapi vidyalayam gamishyami, अहम अपि, यहीं से हम इसके नाम की शुरुआत करेंगे और इसी यहीं से हम अपना अर्थ भी शुरुआत कर देंगे। अहम अपि शब्द मिलकर बना है अहम और अपि से। अहम का अर्थ है मैं और अपि का अर्थ होता है भी। अहम अपि मैं भी, विद्यालयम विद्यालय को, गमिष्यामि जाऊंगी, मैं भी विद्यालय जाऊंगा, अब जाऊंगी। अब हम ये देखेंगे कि आगे क्या होने वाला है। हालांकि हमने वो पाठ पढ़ा है इसलिए हमें पता है कि वो कोई बालिका है जो कह कहे कह रही है कि मैं भी जाऊंगी, इसीलिए हमने उस चीज को आपको जाऊंगी बोल दिया। क्योंकि लेकिन क्या गमिष्यामि जो शब्द होता है यानी जो धातुएं होती हैं वो उनका उनको ये होता है कि वो उनका लिंग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। गमिष्यामि बालक भी कह सकता है, गमिष्यामि बालिका के लिए भी आएगा, और अगर कोई नपुंसक लिंग वस्तु है तो उसके लिए भी गमिष्यामि शब्द गमिष्यामि ही रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि बालक के लिए कुछ और हो जाए जा, जाऊंगा। अब कहे मैं विद्यालय जाऊंगा, अगर ऐसा बालक कहता है तब भी हम कहेंगे ahamapi vidyalayam gamishyami. बालिका कहती है तब भी वही रहेगा ahamapi vidyalayam gamishyami. और अगर कोई नपुंसक लिंग, जैसे मित्र हमारा किसमें आ जाता है नपुंसक लिंग में, और मित्र कहता है ahamapi vidyalayam gamishyami, तब भी हमारा जो गमिष्यामि शब्द है वो वही रहेगा जो जाऊंगा या जाऊंगी का अर्थ बताता है। ठीक है, तो यहाँ से हम अपने पाठ की शुरुआत करते हैं। तो पहला देखते हैं, यहाँ पर एक आपको दो महिलाएं दिखाई दे रही हैं और एक छोटी सी आपको बच्ची भी दिखाई दे रही है। अब हम देखते हैं कि इस वार्तालाप में यहाँ आपस में जो संवाद होगा उसमें इन सब का क्या आपकी भूमिका रहने वाली है, इसको देखते हैं। महिला कार्यार्थ जानसी तर्हि प्रेषय। अब कह रही है कि अगर कोई अन्य कामपि, कोई अन्य काचित कह रही है कि कोई भी दूसरी महिला को, अन्याम कामपि महिला, कोई अन्य महिला को भी कार्यार्थ जानसी, कार्यार्थ शब्द मिलकर बना है कार्य और अर्थ शब्द से। कार्यार्थ यानी कार्य के लिए, जहां अर्थ शब्द लग जाता है उसमें हम के लिए का भाव लगा देते हैं, यानी के लिए का अर्थ हम उसमें लगाते हैं। कहते हैं कार्यार्थ, कार्य के लिए जानसी, अगर जानती हो, तरही, तरही का अर्थ होता है तो, तो प्रेषय यानी भेज दो, तो फिर भेज दो या तो फिर भेजना या भिजवा दो, तो फिर क्या करना, तो फिर भेज देना। किसी दूसरी अन्य काम अपि, कोई दूसरी महिला को भी कार्यार्थ जानसी, काम के लिए जानती हो, तो प्रेषय, प्रेषय यानी भेजो, तो फिर हमें हमारे पास भेज दो या भिजवा देना। ऐसा अब आपस में बात हो रही है। मालिनी की किससे हो रही है? गिरिजा से बात हो रही है। तो गिरिजा कहती है आम सखी, हाँ सखी, अद्य यानी आज, अद्य का अर्थ क्या होता है? आज, प्रातः आज सुबह, एव का अर्थ हुआ ही, आज सुबह ही, अद्य प्रातः एव मम सहायिका, मम का अर्थ होता है मेरा या मेरी। अब लड़की कह रही है तो वो मेरी कहेगी, मेरी सहायिका, मेरी सहायिका है यानी मेरी जो सहायता करती है, मेरे घर में काम करने वाली जो मेरी सहायिका है, तो कहते हैं स्वसुतायाः, स्व का अर्थ हुआ अपनी, सुता का अर्थ हुआ बेटी, और बेटी शब्द में याह यानी षष्ठी विभक्ति लग गई तो उसमें काकी के का अर्थ बना देंगे। कहते हैं आज प्रातः ही, अद्य प्रातः ही, आज सुबह ही, मम सहायिका मेरी सहायिका, स्वसुतायाः अपनी बेटी के कृते, अपनी बेटी के लिए, कृते शब्द लगाए, लिए का अर्थ लगा देते हैं। जहां पे क्या कहते हैं कृते शब्द आ जाए वहां पर भी के लिए आता है, और अर्थ शब्द आ जाए वहां पर भी के लिए का अर्थ हम निकालते हैं, ठीक है, किसी वाक्य में। तो कहेंगे आज सुबह ही मेरी सहायिका अपनी पुत्री के लिए कामार्थ, कामार्थ का अर्थ भी क्या हुआ? काम और अर्थ शब्द से मिलकर बना हमारा कामार्थ, यानी काम के लिए पृच्छति स्म पूछ रही थी, पूछ रही थी। थी का अर्थ क्यों बनाया? क्योंकि इसमें लगा हुआ है, था थी थे का हम भाव लगाएंगे, है ना। आज कह रहे हैं आज प्रातः ही, अद्य प्रातः एवं मम सहायिका स्वसुतायाः कृते, अपनी अपनी जो सुता के लिए, अपनी सुता का अर्थ क्या होता है? बेटी, अपनी बेटी के लिए, अपनी बेटी के लिए काम के लिए पूछ रही थी, अपनी बेटी के लिए काम के लिए पूछ रही थी। अब कहती है स्वः प्रातः कल, अब यहाँ पे अद्य हो गया आज, अद्य का अर्थ क्या होगा यहाँ पे? आज, और यहाँ पर स्वः हो जाएगा, स्वः का अर्थ होता है आने वाले कल की बात, आने वाले कल को कहते हैं स्वः, जिसको हम फ्यूचर में अपना क्या कहते हैं? टुमारो, ठीक है, क्या कहेंगे? आने वाला कल, आने वाले कल को कहा जाता है स्वः प्रातः। अब वो कहती है कल प्रातः एव, कल प्रातः ही, एव का अर्थ क्या होता है? ही, तो कहते हैं कल प्रातः ही स्वप्रातः एव तया सह उसके साथ वार्ता करिष्यामि। वार्ता यानी बात, बातचीत। वार्ता का अर्थ क्या हुआ? बात करिष्यामि यानी करूंगी। अब यहाँ पर आपको श्यामी शब्द देखिए आ रहा है, जैसे एक आ गया गमिष्यामि, यहाँ आ गया करिष्यामि, ठीक है। अब यहाँ पे जो श्यामी शब्द के साथ में जो अर्थ आ रहा है वो गागी गे का अर्थ लेकर चल रहा है, क्योंकि ये जो क्रियाएं हैं वो हमारी लिट लकार की क्रियाएं हैं। लिट लकार का अर्थ होता है भविष्यकाल। क्या होता है? भविष्यकाल। जहां पे आपको श्यामी, श्यामः, श्यावः इस प्रकार के श्या शब्द लगा हुआ दिखे किसी भी धातु के अंत में, अंत यानी अब पूरा बिल्कुल अंत तो नहीं कहेंगे क्योंकि अंत में तो तीता अंति सीता था आ जाते हैं प्रत्यय, लेकिन वो तीता अंति जो लगाते हैं उनके पहले, जैसे हम आपको दिखाई देते हैं, जैसे यहाँ पे हम अपनी पठ धातु ले लेते हैं, तो पठ को अगर हम लट लकार यानी भविष्य काल में जब बनाएंगे तो उसके प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और एक उत्तम पुरुष में किस प्रकार की क्रियाएं बनती हैं, देखिए अभी दिखा देते हैं। तो उससे जब भी आप पहचान करेंगे तो कैसे करेंगे ये हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर आपकी बहुत सारी बहुत सारी जो चीजें हैं, बहुत सारे जो आपके वाक्य आएंगे उनमें इस प्रकार की क्रियाएं आने वाली हैं। तो एक वचन में हम कहेंगे, जैसे पट धातु हो गई हमारी, अब उसके क्या करना है हमें यहाँ पे भविष्य काल में उसके रूप बनाने हैं कि अब हम जैसे हमने आपसे कहा कि बालक पढ़ेगा, दो बालक कल पढ़ेंगे और बहुत सारे बालक पढ़ेंगे, ठीक है। तुम पढ़ोगे, तुम दोनों पढ़ोगे, तुम सब पढ़ोगे, पढ़ नहीं रहे हो, हम भविष्य की बात कर रहे हैं कि गा गी गे लग जाए तो भविष्य की बात है कि अभी हो नहीं रहा है वो काम, होगा वो काम, ठीक है। मैं पढ़ूंगा, हम दोनों पढ़ेंगे, हम सब पढ़ेंगे, तो गा गी गे जहां पर आ जाता है वो भविष्य काल की बात हो जाती है। और भविष्य काल को संस्कृत में दर्शाने के लिए, संस्कृत में उसको अनुवाद करने के लिए या संस्कृत में उसको परिवर्तित करने के लिए हम क्या प्रयोग करते हैं, लिट लकार की क्रियाओं का प्रयोग करते हैं। तो लिट लकार में हमने देखा कि पुरुष आपको पता ही है कि कोई भी क्रिया तीन पुरुषों के लिए अलग-अलग होती है। जैसे मैं के लिए उत्तम पुरुष की क्रियाएं लगाएंगे, तुम के लिए क्या लगाएंगे, मध्यम पुरुष की क्रियाएं, और बाकी जो भी कर्ता बच जाते हैं काम करने वाला, बालक, मोहन, सोहन, सीता, गीता, माला, जो भी होगा, घोड़ा चलेगा, बादल गरजेगा, वृक्ष हिलेंगे, दुनिया की जितनी भी चीजें कोई भी काम कर रही होंगी उनके लिए हम प्रथम पुरुष की क्रियाओं का प्रयोग करते हैं। अब काम करने वाला एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं। तो इन्हीं पुरुषों को एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में भी हम क्या कर देते हैं, विभाजित कर देते हैं, क्योंकि काम करने वाला बालक एक भी हो सकता है, संस्कृत वैसे हम कहें कि नंबर्स यानी संख्या को हमारे जैसे वचन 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 का अर्थ क्या होता है? संख्या। कोई भी जो काम करने वाला है या किसी भी चीज की संख्या को हम वचन कह देते हैं, नंबर कह देते हैं। अच्छा, हिंदी और अंग्रेजी में क्या होता है कि उसको दो में विभाजित करते हैं, सिंगुलर और प्लूरल, यानी एक वचन और बहुवचन। संस्कृत में तीन में करते हैं। संस्कृत में एक को अलग करते हैं, एक वचन के लिए अलग क्रियाएं आती हैं, द्विवचन के रूप अलग होते हैं और बहुवचन के अलग होते हैं। एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, तीन प्रकार से इसको विभाजित किया जाता है। तो यहाँ पर हमारी जो क्रियाएं हैं, एक वचन पुरुष के लिए अलग लगेंगी, द्विवचन पुरुष के लिए अलग लगाई जाएंगी और बहुवचन पुरुष के लिए अलग लगाई जाती हैं। जैसा कि हम अभी वैसे तो आपको साथ साथ करवाते हैं तो बहुत सारी चीजें ये बताते चले जाते हैं, ठीक है। बीच में ये चीजें इसलिए बता देते हैं क्योंकि जहां पे जो चीज आए उसको वहीं पे समझा दो तो आगे के लिए, अब आगे जब ये चीजें आएंगी, आपकी कोई भी क्रिया आएगी तो उसमें आप देखते से ही उसमें स्वतः ही गागी गे का अर्थ लगा लेंगे, ठीक है। तो अब आपको जैसे हमने बताया था कि लिट लकार की जो क्रियाएं होती हैं बहुत आसान होती हैं, बिल्कुल लट जैसी चलती हैं। जैसे वर्तमान काल होता है तो बोले कैसा होता है, बोले ती तह अंति। जैसे वर्तमान काल में लगाया जाता है ती तह और अंति, वैसे ही भविष्य काल में भी लगाया जाता है ती तह अंति। सी थह थ, आमी आवह आमह, सी थह और थ, और फिर कहते हैं आमी आवह आमह, आमी आवह और आमह, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ही अब कहेंगे तो फिर लट और लिट में अंतर क्या हुआ, बोले बस इतना अंतर होता है कि भविष्य का जैसे भविष्य में जो श होता है, एक याद करने के पर्पज से आपको ये चीज बता रहे हैं कि भविष्य काल की क्रियाओं में हम स्य जोड़ देते हैं तो यहाँ पर आ जाता है स्य, क्या आ जाता है स्य, तो सबके आगे आ जाता है स्यति स्यतः स्यंती स्यसि ही स्यथः स्यथ स्यामी स्यावह श्यामः, सभी में हम स्या स्या लगा देते हैं और इस प्रकार से हमारा कहीं पर हमारा सा आता है और कहीं पर हमारा ये वाला शा आधा आता है, ठीक है। तो हम कहेंगे श्यथि श्यतः श्यंती श्यथि श्यसि श्यथः श्यथ और श्यामी श्यावह श्यामः, तो ये हो जाएगा हमारा श्यामी श्यावह और श्यामः, ठीक है। बस बाकी और कोई परिवर्तन नहीं होना है, केवल कितना हुआ कि हमने केवल स्या शब्द उसमें लगा दिया, ठीक है। अब ये पठ जोड़ दिया तो अब यहाँ पे जोड़ दीजिए, पठ में छोटी की मात्रा आएगी, अब क्यों आएगी उसका भी अभी हम कारण बता देते हैं, ठीक है। ये हो गया पठिष्यति पठिष्यतः पठिष्यन्ति पठिष्यति पठिष्यसि पठिष्यत पठित पठिष्यत पठिष्यामि पठिष्याव पठिष्यामः, ठीक है। तो सभी में हम इस प्रकार से ये क्रियाएं बन जाएंगी। अब इनके अर्थ क्या बनेंगे वो भी बता देते हैं, ठीक है। पठिष्यत पठिष्यथः और पठिष्यथ। ठीक है, इनको थोड़ा सा क्लियर करके लिख देते हैं तो थोड़ा सा आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, पठिष्यथः और पठिष्यथ, फिर यहाँ हो जाएगा हमारा पठिष्यामि, पठिष्यामः, और ये हो जाएगा पठिष पठिष्यावः, और यहाँ हो जाएगा पठिष्यामः। ठीक है, इसको भी थोड़ा सही लिख देते हैं, पठिष्यन्ति। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या किया हमने, सिर्फ स्या स्या जोड़ दिया और बाकी की हमने सब क्रियाएं इसी प्रकार से, जैसे तीतः अंति सीता था उसमें लग जाता है लट लकार में, वैसे ही लिट लकार में लगा दिया। और जैसे लट लकार में हम जो अर्थ बनाते हैं वो कैसे कर बनाते हैं, पढ़ता है, दो पढ़ते हैं, बहुत सारे पढ़ते हैं, तुम पढ़ते हो, तुम दोनों पढ़ते हो, तुम सब पढ़ते हो, मैं पढ़ता हूँ, हम दोनों पढ़ते हैं, हम सब पढ़ते हैं। ये वर्तमान की बात हो रही है। अब इसी को भविष्य काल में परिवर्तित करना है तो क्या हो जाएगा, अब हम कहेंगे बालक पढ़ेगा, एक बालक, चलो बालक नहीं ले लो तो बालिका ले लेते, बालिका पढ़ेगी, दो बालिकाएं पढ़ेंगी और बहुत सारी बालिकाएं पढ़ेंगी, तो हम कहेंगे बालिका पठति, बालिके पठतः और बालिकाः पठन्ति। अब ये बोले ये इनके लिए तो फिक्स है, ये त्वम में आएगा, यहाँ युवाम आएगा, यहाँ यूयम आएगा, यहाँ अहम आएगा, आवाम आएगा, वयम आएगा, चाहे कोई भी लकार हो हमारा भाई ये मध्यम उत्तम पुरुष के कर्ता नहीं बदलती। त्वम पठिष्यसि, यो कहेंगे युवाम पठिष्यथः और यूयम पठिष्यत, अहम पठिष्यामि, अब कहेंगे आवाम पठिष्याव और अवयम पठिष्यामः। इस प्रकार से ये हमारे क्या बन जाते हैं, कर्ता के लिए क्रियाएं बन जाती हैं, जिनका अर्थ हो जाता है बालिका पढ़ेगी, दो बालिकाएं पढ़ेंगी, बहुत सारी पढ़ेंगी, तुम पढ़ोगे, तुम दोनों पढ़ोगे, तुम सब पढ़ोगे, मैं पढ़ूंगा, हम दोनों पढ़ेंगे और हम सब पढ़ेंगे। तो जो भी क्रियाओं में आपको स्यति स्यतः स्यंती लगाया हुआ दिखे उसमें आप गागी गे का अर्थ लगाएंगे। जैसे यहाँ पे उन्होंने कहा कि स्व प्रातः कल, अब स्व की बात आ गई थी ना, इसीलिए देखो ये यहाँ पे भविष्य काल की क्रिया हो गई, क्योंकि स्व का अर्थ क्या होता है, आने वाले कल की बात, आने वाला कल है ना, इसीलिए देखिए यहाँ पे क्रिया भी कौन सी आई, भविष्य काल की आई, क्योंकि आज नहीं वो बात हो रही है, वो आने वाले कल की बात कर रही है कि कल करूंगी। स्व प्रातः ही, कल प्रातः ही, कल सुबह ही, तया सह उसके साथ वार्ता करिष्यामि, वार्ता करूंगी। ठीक है, अब आगे देखते हैं, अभी इसको हम नहीं करते हैं कि हो सकता है यहाँ पर भी आए कहीं पे।
अच्छा, एक हम आपको जो बात बता रहे थे वो और सुन लीजिए, जिसमें हमने कहा था कि यहाँ पे छोटी ई की मात्रा क्यों आई है, यहाँ पे क्यों आई है। कुछ धातु में आती है भविष्य काल में, भविष्य काल में ही ऐसा होता है, कुछ धातुओं में छोटी ई की मात्रा लगाई जाती है। बोले कैसी धातुओं में? कुछ धातुएं जिनको सेट धातु कहते हैं, अनिट धातु कहते हैं। अब आप कहेंगे सेट धातु और अनिट धातु क्या होती हैं, तो हम आपको इतने कंफ्यूजन में नहीं डालने वाले हैं, हम आपको साधारण सी चीजें ऐसे बताए देते हैं कि आप देखिएगा कि जो क्रिया किससे हो, हलंत से अंत हो रही हो, पठ हलंत से अलग हो रही है, अर्थात इसमें कोई भी स्वर जुड़ने की जगह है या नहीं है, है ना। जिसमें आपके पास स्वर को जोड़ने की जगह हो वहां पर भविष्य काल बनाते समय छोटी ई की मात्रा लगा देते हैं, ठीक है, ये याद रखना है। अब इसी के जैसे अब एक आ गई पा धातु। अब पा धातु में अपने पास पा का अर्थ होता है पीना। अब पा धातु में अपने पास पहले से ही स्वर है, तो इसमें क्या ई लगाने की गुंजाइश है क्या? नहीं है। तो ये हो गई हमारी अनिट, ठीक है, और ये हो गई हमारी सेट। अब ये सेट और अनिट क्या बनती है? स इट, इट का आगमन हो जाना, इट आगमन होना यानी ई का आ, आ जाना, या साधारण सी बात में सीख लीजिए। स का अर्थ होता है सहित, इट का अर्थ होता है ई, यानी ई का जहां पर आगमन हो जाए, यहाँ पे छोटी का आगमन हो गया तो कहेंगे ये सेट धातु हो गई। अनिट धातु कहीं पे पढ़ने में आएंगी, ये व्याकरण जब आप पढ़ेंगे तो सेट अनिट धातुएं आपको पढ़ने में आएंगी, तो थोड़ा सा आपको दिमाग में पता हो कि ये होती क्या है। जिनमें छोटी की मात्रा लग जाए वो सेट हो जाती है, और जिनमें छोटी की मात्रा नहीं लगती है वो हमारी अनिट रहती है, ठीक है। तो इसमें ई नहीं लगी इसलिए कह दिया अन इट, अन यानी नहीं, इट, इट इसमें नहीं लगा इसलिए इसको अनिट कह दिया गया, ठीक है। अच्छा, साधारण सी बात से हमने कैसे बता दिया कि जहां पर आपको क्या हो, व्यंजन, आधे व्यंजन से अंत हो रही होगी कोई भी आपकी धातु, तो वहां पर क्या होता है कि कोई भी स्वर जोड़ने की जगह होती है, तो वहां पर उसमें क्या भविष्यकाल में रूप बनाते समय हम छोटी की मात्रा को जोड़ देते हैं। अच्छा, इन दोनों में एक और हमने अभी आपको बताया था कि कहीं पे इस वाले श का प्रयोग होता है स्यति में, कहीं तो हम ये वाला श लगा देते हैं और कहीं पे आपको ये वाला स्या दिखेगा, कहीं तो ये श दिखेगा और कहीं पे ये सा दिखेगा। तो ये कहाँ पर आते हैं, तो ये ही हम आपको बताना चाह रहे थे कि जहां पे छोटी की मात्रा लगेगी वहां पे ये वाला सा आएगा और जहां पे ई नहीं आएगी वहां पे साधारण सा आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा पास्यति और ये हो जाएगा पठिष्यति।
समझ गए? क्योंकि ये चीजें आती हैं और बच्चे कंफ्यूज इसीलिए होते हैं, उन्हें लगता है कि पता नहीं यहाँ पे ये वाला सा क्यों लगा दिया, यहाँ पे ये वाला शा क्यों लगा दिया। तो अब हमने आपको बता दिया कि क्यों लगाया, ठीक है। अब आगे कहते हैं अग्रिमे दिन यानी अगले दिन, गृह घंटिका यानी घर की घंटी, कमपि यानी किसी, आगंतरम आने वाली की, द्वारम यानी दरवाजा। अब देखते हैं क्या लिखा है। अग्रिमे दिने गिरिजा, गिरिजा ने पहले उनसे क्या कहा कि आम सखी, हाँ सखी, अद्य प्रातः ही, आज प्रातः ही मम सहायिका, मेरी सहायिका जो है स्वसुताया, अपनी स्वता के लिए, अपनी सुता के लिए, अपनी बेटी के लिए कामार्थम पृच्छति स्म, काम के लिए पूछ रही थी। स्वः प्रातः, आने वाले कल की सुबह ही तया सह उसके साथ वार्ता करिष्यामि, वार्ता करूंगी। आगे देखिए क्या होता है, अग्रिमे दिन यानी आगे, अग्रिम, अग्रिम शब्द का अर्थ होता है आगे, दिन का अर्थ तो पता ही है, दिन, दिवस अपना दिवस, दिन, ठीक है। कहते हैं अग्रिमे दिने, अग्रिम दिने आगे वाले दिन में यानी अगले दिन, जिसको हम अगला शब्द भी कह देते हैं, अगले दिन में, अगले दिन में कब, प्रातः काले, अगले दिन सुबह में, षड्वादने छह बजे पर, ठीक है, अगले दिन प्रातः काल सुबह छह बजे पर ही, कहते हैं सुबह छह बजे पर ही, एव का अर्थ आया ही, मल्ल कहते हैं मालिन्याह, मालिनी, मालिनी की, अब की काकी के का अर्थ क्यों लगाया, क्योंकि मालिनी शब्द में यहाँ पर षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, ठीक है, षष्ठी विभक्ति काकी के का अर्थ बताती है। कह रहे हैं अगले दिन प्रातः काल षड्वादने, अगले दिन कितने बजे, बोले छह बजे ही, छह बजे ही, प्रातःकाल छह बजे ही मालिनी के घर की गृह घंटिका, घर की घंटी, आगंतर कहते हैं आगंतारम आने वाले की, आगंतर किसको कहा जाता है, आने वाला, आगंतारम यानी आने वाले की, कमपि किसी, अब कमपि यानी किसी, किसी आने वाले की को सूचयति सूचना देती है, सूचयति सूचना देती है, किसी आने वाले की सूचना देती है। मालिनी द्वारम उद्घाटयति, अब द्वारम शब्द किससे मिलकर बना है, द्वारम शब्द को अलग कीजिए, द्वारम भी किससे मिलकर बना, हमारी द्वितीय विभक्ति लगने से, द्वार का अर्थ हुआ दरवाजा और द्वारम लग जाने से हो गया दरवाजे को, को का अर्थ निकला जाए द्वितीय विभक्ति से। अब कहते हैं उद्घाटयति, घाटयति यानी खोलती है, कहती हैं द्वारम उद्घाटयति, द्वार को खोलती है, और पश्यति और देखती है, यत यानी की, गिरजायाह यानी गिरजा की, गिरजायाह गिरिजा की सेविका या कहते हैं सेविका। अब कौन थी सेविका या? सेविकया। अब यहाँ पे देखिए सेविकया दर्शनया सह। अब यहाँ पर दोनों में क्या लगा हुआ है? तृतीया विभक्ति लगी हुई है। क्यों लगी है बता रहे हैं। यहाँ पे कह रहे हैं द्वार को खोलती है, देखती है कि गिरिजा की, गिरिजा शब्द में यह षष्ठी विभक्ति काकी के का अर्थ बता रही है। गिरिजा की सेविकया दर्शनया सह, दर्शना के। अब दर्शनया शब्द के में ये जो सह लगा हुआ है, एक हमारी विभक्ति होती है तृतीया विभक्ति। अब यहाँ पे दर्शना शब्द में, दर्शना शब्द में बालकया जैसी तृतीया विभक्ति लग रही है, जिसका अर्थ वैसे तो क्या निकल रहा है, दर्शना से या के द्वारा, क्योंकि तृतीया विभक्ति जहां लग जाती है वहां पे से या के द्वारा का अर्थ बनता है। और सेविकया इसकी क्या बन गया है, इसकी विशेषण बन गया है सेविका दर्शना के साथ। कौन थी दर्शना? सेविका थी। किसकी? गिरजा की सेविका दर्शना। तो दर्शना की विशेषता क्या हुई कि वो गिरजा की सेविका है। तो सेविका शब्द तो दर्शना की विशेषता है। अच्छा, विशेषण और विशेष्य ऐसे होते हैं कि जैसे दर्शना की विशेषता सेविका शब्द है, तो दर्शना में जो विभक्ति होगी वही उसके किसमें, उसके जो विशेषण है उसमें भी लगेगी। जैसे यहाँ पर कहा ना कि षडवादने, षडवादनी शब्द में हमारी कौन सी सप्तमी विभक्ति थी, तो प्रातः काल में भी सप्तमी लगाई गई और अग्रिमे दिने में भी सप्तमी विभक्ति लगाई गई। अगले दिन सुबह छह बजे, छह बजे पर ही, तो इस यहाँ पर पर का अर्थ निकल रहा था। तो ये दोनों जो इनके विशेषण बने, बोले छह बजे, बोले कौन से छह बजे, बोले प्रातः काल के। बोले प्रातः काल कौन सा, बोले अगले दिन के। तो अगला दिन प्रातः छह बजे, ये सब क्या बने, छह बजे के क्या बन रहे थे, विशेषण बन रहे थे। तो छह षड शब्द में, षडवादन शब्द में, षडवादनम शब्द में जब सप्तमी विभक्ति लगी तब हमारा रूप बना षडवादने। तो उसके विशेषण प्रातः काल और अग्रिम अग्रिम दिन में भी क्या लग गई, सप्तमी विभक्ति लग गई। ऐसे ही यहाँ पर देखा कि दर्शनया, अब हम यहाँ पर बता रहे थे कि यहाँ पर दर्शनया शब्द में तृतीया विभक्ति लग जाने से उसमें से या के द्वारा का अर्थ निकल रहा है, है ना। लेकिन बाद में यहाँ पे सह शब्द लग जाने से, सह का अर्थ होता है साथ, क्या अर्थ होता है, साथ। अब यहाँ पर अगर हमें लिखना है कि दर्शना से साथ होगा, दर्शना के द्वारा साथ होगा, तो बोले यहाँ पे तृतीया विभक्ति लग जाने से साथ के साथ में तो कोई अर्थ नहीं निकल रहा है। तो यहाँ पे क्या अर्थ होना चाहिए, अगर साथ सामने लिखा हुआ है तो यहाँ पे अर्थ निकलना चाहिए कि दर्शना के साथ। और आप कहेंगे के तो हमारा षष्ठी विभक्ति में आता है, किस में आता है, षष्ठी विभक्ति में आता है। तो भाई ये क्या चक्कर हुआ, यहाँ पे भाई तृतीया विभक्ति लगा दी गई और जबकि अर्थ तो निकल रहा था कि यहाँ पे दर्शना के साथ, तो दर्शना शब्द में तो दर्शनया नहीं लगा के दर्शना या लगा देना चाहिए, तो क्या मिसप्रिंट किया है क्या कुछ? ऐसा तो नहीं कि कोई गलती कर दी, नहीं, गलती नहीं की है। एक हमारा सूत्र होता है सहार्थे तृतीया, कौन सा होता है? सहार्थे तृतीया। अब तृतीया विभक्ति सह के अर्थ में लगाई दी जाती है, जहां पे साथ का अर्थ हो रहा हो, कहे राम के साथ सीता वन गई, तो हम कहेंगे राम के साथ, राम में के लगा है, लेकिन बाद में जो साथ शब्द लग गया, जो सह शब्द लग गया, उसने कहा राम में भले ही के लगा रहे, फिर भी उसमें सहार्थ तृतीया कहेगा कि सह के अर्थ में तृतीया ही लगाना, सह के अर्थ में राम में तृतीया विभक्ति ही आएगी, तो कहेंगे रामेण सह, रामेण सह सीता वनम गमिष्यत, क्या कहते हैं गमिष्यत, गई थी, ठीक है, सॉरी गमिष्यत नहीं होगी, अगच्छत हो जाएगी, गमिष्यत वो भविष्य काल की क्रिया रहेगी, गई जाएंगी नहीं, गई थी तो अगच्छत हो जाएगा, रामेण सह सीता वनम अगच्छत यानी गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको क्या बता रहे हैं कि साथ का जहां अर्थ होगा वहां पर तृतीया विभक्ति आएगी। तो यहाँ पर भले ही यहाँ पे क्या आ रहा था, कह रहे थे वैसे तो काकी के का अर्थ आना चाहिए, काकी के का अर्थ आना चाहिए, लेकिन के के हिसाब से षष्ठी विभक्ति आनी चाहिए, वो नहीं आएगी। के का अर्थ तो अर्थ तो हम के का ही निकालेंगे कि सेविका दर्शना के साथ, के का अर्थ लगाएंगे, लेकिन इसमें तृतीया विभक्ति लगाएंगे, षष्ठी नहीं लगाएंगे। के तो हम बोलेंगे, अर्थ में हम के बोलेंगे, लेकिन उसमें षष्ठी नहीं लगाई जाएगी। तो यहाँ पर यही विशेषता हम आपको बताना चाह रहे थे कि हम बोल रहे हैं कि, क्योंकि बच्चे इस चीज को सोचेंगे कि मैडम ने बोला है कि दर्शना के साथ, दर्शना में के बोला, लेकिन लगी है इसमें तृतीया विभक्ति, तो आपको मन में लगता कि यहाँ पे तृतीया विभक्ति से तो से या के द्वारा का अर्थ निकलता है, तो इसमें हमारा कहेंगे के का अर्थ कैसे निकला, तो इसलिए निकला क्योंकि यहाँ पे एक सूत्र लगा हुआ है, उस वजह से यहाँ पे सह शब्द के होने से किसके साथ थी, दर्शना के साथ थी, तो दर्शना में के होने पर भी उसमें तृतीया विभक्ति लगाई गई। तो कहते हैं देखती है कि गिरजा की सेविका दर्शना के साथ एका एक अष्टवर्ष देशीय, एक कितनी, आठ वर्ष की दशा की, आठ वर्ष की लगभग लगभग आठ वर्ष की उम्र की बालिका तिष्ठति, बालिका वहां पर खड़ी है, वहां पर स्थित है। तिष्ठ धातु स्था धातु से आती है, स्था का अर्थ होता है स्थित होना, खड़े होना, या वहां पर किसी भी चीज का किसी जगह स्थापित होना हमारा स्था धातु से निकलता है, और स्था धातु का ही रूप होता है तिष्ठ, ठीक है।
अब कहते हैं तिष्ठति यानी खड़ी हुई है। तो अब दर्शना कहती है, जो दर्शना है ना सेविका, वो कहती है महोदय, महोदय या मैडम, अब हम कहते महोदय भवती यानी आपने कार्यार्थम, कार्य के लिए, कार्यार्थम किन किन शब्दों से मिलकर बना, कार्य और अर्थम शब्द से। कार्यार्थम यानी कार्य के लिए गिरिजा महोदयाम, गिरिजा महोदया को, अब को हमने क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पे क्या याम ये शब्द लगा है, महोदया में अनुस्वार या महालंत लगा है, द्वितीय विभक्ति है, तो हम को का अर्थ बनाएंगे। कहेंगे आपने कार्य के लिए गिरिजा महोदय को पृच्छति स्म पूछा था, कृपया कृपा करके मम मेरी सुतायै मेरी बेटा, मेरी जो बेटी है उसके लिए, बेटी, अब यहाँ पे बेटी में को का अर्थ आ रहा है, बेटी को अवसर प्रदान करके अनुग्रहित कीजिए। आप भवती, भवती यानी आप अनुग्रहित कीजिए, यानी उसको एक अवसर दीजिए। अब सुता शब्द में को का अर्थ आ रहा है, लगी यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति है, सुता को। अब यहाँ पे अर्थ हमने क्या बोला कि मेरी बेटी को अवसर प्रदान करके अनुग्रहणो ग्रहण तो भवती, मेरी बेटी को अनुग्रहित कीजिए आप। यहाँ पे हमने सुता शब्द में क्या बोला, सुता को, तो सुता में तो इस प्रकार से तो को का अर्थ लगाने के लिए द्वितीय विभक्ति लगी होनी चाहिए थी। सुता शब्द कैसा बनना चा-, चाहिए था, सुताम बनना चाहिए था। क्या होना चाहिए था, सुताम शब्द आना चाहिए था, क्योंकि तब इसमें अर्थ निकलता कि मेरी बेटी को अवसर देकर अनुग्रहित कीजिए। लेकिन यहाँ सुताम शब्द ना बन के यहाँ पे सुता यही लिखा है, जिसका अर्थ निकल रहा है सुता के लिए। क्या निकल रहा है, सुता के लिए। अब ये फिर से ये कंफ्यूजन वाली बात आई कि नहीं आई कि सुता यही सुता के लिए बता रहे हैं, जबकि अर्थ होना चाहिए कि सुता को, है ना, द्वितीय विभक्ति आनी चाहिए। क्यों यहाँ पे हमारी बताइए द्वितीय विभक्ति नहीं आई, क्योंकि यहाँ पे एक हमारा सूत्र होता है चतुर्थी विभक्ति के लिए, कहते हैं दानार्थे चतुर्थी, कहते हैं दानार्थे चतुर्थी, ठीक है। अब कैसा दानार्थे चतुर्थी, कहते हैं जिस किसी को कोई चीज दी जा रही हो, प्रयच्छ यानी प्रदान की जा रही हो, प्रदान की जा रही हो और वो वापस ना ली जाए, ऐसी धातुओं में हम क्या लगाते हैं, अपनी ऐसी धातुओं के योग में जिसको वो चीज दी जाती है, जैसे भिखारियों को धन दिया, तो भिक्षुक शब्द हमारा क्या बन जाएगा? भिक्षुकाय धनम ददाती, भिक्षुक को धन दिया। अब भिक्षुक में को का अर्थ निकल रहा था, द्वितीय लगनी चाहिए, लेकिन फिर भी हम चतुर्थी लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि दानार्थ ही चतुर्थी हमारा सूत्र कहता है कि जिसको दिया जाए दान उसमें लग जाए, उसको बना दें हम संप्रदान, और संप्रदान चतुर्थी, उसमें संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति लगा देते हैं हम। ठीक है, तो यहाँ पर यही हुआ है कि सुता शब्द में द्वितीय विभक्ति होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पे प्रदान करने की बात आ रही है, जहाँ पे ये दा धातु आ जाती है, देने की जहाँ बात आ जाती है, वहां पर जिसको दिया जा रहा है, यानी मेरी बेटी को, तो यहाँ पे को होते हुए भी दानार्थे चतुर्थी कहेगा कि किसको दिया जा रहा है अवसर, बोले बेटी को दिया जा रहा है। तो इसीलिए सुता शब्द में सुताम न बन के सुतायई चतुर्थी विभक्ति के साथ में रूप बन गया। ठीक है, लिखा है मेरी बेटी को, मेरी बेटी को अवसर प्रदान करके, कर या करके का भाव क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे ल्यप प्रत्यय लगा हुआ है। ल्यप और इक्त्वा प्रत्यय कर या करके का भाव बताते हैं, ल्यप और क्त्वा प्रत्यय। ठीक है, जिनका जो लग जाने से किसी भी धातु में कर या करके का हमारा अर्थ निकलता है। प्रदान करके अनुग्रहाणु ग्रहण तो भवती, आप क्या कीजिए, अनुग्रहित कीजिए। मालिनी कहती है, अब मालिनी कौन है? जो जिनके घर पे दर्शना अपनी बेटी को लेके आई है। दर्शना कौन है? गिरजा की सेविका है। ठीक है, पड़ोसन में के घर में काम करने वाली है कोई, जिनका नाम दर्शना है, वो अपनी बेटी को लेके मालिनी के घर में आती हैं। तो मालिनी कहेगी परमेशा। परमेशा शब्द किससे मिलकर बना है? परम और ईशा शब्द से, जिसका अर्थ है लेकिन, ईशा यानी यह, लेकिन यह अल्पवयस्का यानी अल्पवयस्क है, बहुत कम आयु की है। अल्प यानी कम, वयस्क वय यानी आयु, वयस्का कम आयु की है, प्रतीयते कम आयु की प्रतीत होती है। किम क्या कार्यम करिष्य, कहते हैं करिष्यति एषा, क्या कार्य करेगी यह, क्या यह कार्य करेगी? किम यानी क्या, अब करिष्यति एषा, करिष्यति, करिष्यति एषा जो शब्द मिलकर बना है किससे मिलकर बना है बता देते हैं। क्या होता है कि शब्दों के अंदर जब दूसरा शब्द छुप जाता है संधि से, तो हमें अर्थ नहीं निकाल पाते कि इसका अर्थ क्या निकल रहा है, तो हम इसको तोड़ के बता देते हैं जिससे कि आप किसी भी शब्द का सही सही अर्थ लगा पाए। ये करिष्यत्येषा बना हुआ है, किससे मिलकर बना है? करिष्यत्येषा, ये बना है करिष्यति, करिष्यति और ईशा शब्द से किससे मिलकर बनी है? करिष्यति ईशा। अब आप कहेंगे ये कैसे संभव हुआ कि ये ता आधा रह गया और यहाँ पे या आ गया और शा बन गया, तो यहाँ पे यण संधि लगी हुई है, जिसमें कि क्या कहते हैं, ये लिखा है यण संधि का हमारा सूत्र क्या कहता है? यण संधि कहती है ई उ री री के बाद किसी कोई भी शब्द है उसका अंतिम जो वर्ण है ई उ री री है, उसके बाद अगर कोई भिन्न स्वर आ जाए, ई के बाद ई नहीं आना चाहिए, बस उ के बाद उ नहीं आना चाहिए, री के बाद री नहीं आना चाहिए, री के बाद री नहीं देखना चाहिए। कहते हैं ई उ री री के बाद कोई असमान स्वर दिख जाए तो ई या में, उ वा में, री रा में और री ला में परिवर्तित हो जाती है। तो ई हमारी या में परिवर्तित हो जाती है। तो ये जो हमारा करिष्यत शब्द है ये क्या हो जाएगा, ये जो छोटी की मात्रा है ये अपना रूप बदल जा लेगी, तो ता रह जाएगा आधा, क्योंकि स्वर लगाता तब तक व्यंजन पूरा रहता है, स्वर हटा व्यंजन आधा। तो यहाँ पे ई की जगह पे हो गया या, हो गया, और या में आगे वाला आधा आधा कोई भी व्यंजन है स्वर को अपनी तरफ खींच लेता है, तो ए अपने मूल रूप में ना आके अब, और स्वर भी बड़ा चालाक होता है, अगर व्यंजन उसको बुलाता है तो वो अपने मूल रूप में नहीं आता है, अपनी मात्रा को भेजता है। तो यहाँ पे आधे याने ए को बुलाया अपने पास तो उसने अपनी मात्रा को भेज दिया और बाकी बचा क्या, शा। क्या बचा, शा। तो यहाँ पे क्या बन गया हमारा, करिष्यत्येषा, यानी यह। अब यहां से अर्थ निकलेंगे, क्या, क्या यह, अब ऐसा शब्द का पहले आएगा, क्या, क्या यह कार्य को करेगी, क्या यह कार्य को करेगी। कार्य में अंक की बिंदी लगी है, कार्यम बनना है, यानी को का अर्थ निकल रहा है। क्या यह कार्य को करेगी, क्योंकि उन्हें क्या, परमेशा, परमेशा शब्द किससे मिलकर बना है हमारा, परम और ईशा शब्द से। कहते हैं लेकिन, लेकिन यह तो, तू का अर्थ क्या हुआ, तो, लेकिन यह तो अल्प यानी कम आयु की प्रतीयते, कम आयु की प्रतीत हो रही है। क्या यह कार्य को करेगी, क्या ये कार्य को करेगी। अयम ये, ये तो, अब कहते हैं यह तो, या ये तो अस्याह, ये तो इसके, काकी के का अर्थ निकला, ये तो इसके अध्ययनस्य यानी अध्ययन के, और क्रीडनस्य और खेलने का काल है, ये तो इसके पढ़ने का और खेलने का समय है। क्या यह कार्य करेगी? किम ईशा कार्यम करिष्य, करिष्यति, किम यानी क्या, एषा क्या यह कार्यम करिष्यति, क्या यह कार्य करेगी। अयम यह, अयम तु यह तो, अस्याह यह तो इसके, ये तो इसके अध्ययनस्य अध्ययन का और क्रीडनस्य और खेलने का समय है, ये तो इसके पढ़ने और खेलने का समय है। दर्शना कहती है एषा एकस्य गृहस्य, यह एक घर का, एकस्य ग्रह से, अब ग्रह और एकस्य में देखिए दोनों में एक से समान विभक्तियां हैं। यहीं पे आज हम आपको एक नई चीज भी सिखा रहे हैं, विशेषण और विशेष्य पहचानना। किसी शब्द की विशेषता कौन बताता है, कैसे शब्द बताते हैं। जैसे उन्होंने कहा कि घर, घर कैसा, बोले एक घर, तो एक शब्द बोले कितना घर, कौन सा घर, नहीं एक घर का, तो एक शब्द क्या बना, घर की विशेषता बनी। तो घर शब्द में भी षष्ठी विभक्ति लग रही थी, तो उसका जो विशेषण एक बना उसमें भी षष्ठी लगा दी गई। जैसे देखिए फल शब्द जैसे हमारे लिखा हुआ है फलम, तो एक भी हमारा उसी कहेंगे फल, लेकिन कहेंगे एक फल, एक उसकी विशेषता बता रहा है, तो एक भी क्या बनेगा, एकम बन जाएगा, एकम फलम। तो ऐसे ही कहा घर का, एषा यानी यह, एषा किसको कहते हैं, यह, ठीक है। एषः का अर्थ होता है, देखिए एषः का अर्थ भी यह होता है, लेकिन वो पुल्लिंग के लिए होता है प्रयोग, ठीक है। और एषा जो होता है वो किसके लिए होता है, उसका भी अर्थ क्या होता है, यह होता है, लेकिन वो हमारा स्त्रीलिंग के लिए होता है। किसके लिए, स्त्रीलिंग के लिए। और आप कहेंगे फिर नपुंसकलिंग बता देते, चिंता नहीं कीजिए, ये हो गया हमारा स्त्रीलिंग के लिए, ठीक है। और एतत् जो शब्द होता है उसका भी अर्थ होता है यह, अर्थ तो दो तीनों के ही यह है, लेकिन लिंग के हिसाब से इनके रूप बदल जाते हैं। और ये हो जाएगा हमारा नपुंसकलिंग के लिए। एषः बालकः, एषा बालिका और एतत् फलम, ठीक है, ये हमारे इसके रूप हो गए। अब कहते हैं एषा यानी यह, एकस्य गृह से एक घर का संपूर्ण कार्य करोति इसम, सारा कार्य करती थी, इसमें जहां लग जाएगा था थी का अर्थ बनाएंगे। एषा यानी यह एक घर का संपूर्ण कार्य करती थी, सह यानी वह परिवार, अब परिवार लेकिन उसकी विशेषता थी कि वह परिवार, तो इसमें सह में भी देखिए बिल्कुल समान विभक्ति लगी हुई है, परिवार और सह, वह परिवार अधुना अब, वह परिवार अब विदेशम प्रति प्रस्थितः, विदेश के प्रति चला गया है, यानी विदेश की ओर चला गया है, यानी विदेश को चला गया है। वह परिवार कहाँ चला गया है, अब अधुना का अर्थ क्या हुआ, अब विदेशम प्रति प्रस्थितः, विदेश की ओर चला गया है। कार्याभावे यानी कार्य के अभाव में, कार्याभावे शब्द किससे मिलकर बना है, कार्य और अभावे।
यानी कार्य के अभाव में, मैं की अर्थ, मैं का अर्थ आएगा, सप्तमी विभक्ति लगी है। कार्य के अभाव में कहती हैं अहम एतस्यै, अहम एतस्यै कहती हैं कार्य के अभाव में मैं इसके लिए कार्यम, कहती हैं कार्यम। अब यहाँ पे भी देखिए ये भी शब्द हमारा किससे मिलकर बना है, कार्यम, क्योंकि देखिए जब तक कि हमें उन शब्दों के, अब हम यहाँ पे लिखते हैं इसका तोड़ के आपको, कि जिससे क्या है जब हम आपको अर्थ बताएंगे तो एक एक शब्द का अर्थ आपको सही से समझ में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ये किससे मिलकर बना है, कार्यम। नीचे लिख दे, नहीं हो सकता है कि फिर कोई दूसरा शब्द आ जाएगा तो उसको भी बताना पड़ेगा, है ना। कार्यम एव, कार्यम एव अन्वेषयामि। ठीक है, अब कह रहे हैं अन्वेषयामि स्म। अब कह रहे हैं कार्याभाव, यानी कार्य के अभाव में, कार्याभाव शब्द किससे मिलकर बना है, कार्य और अभाव शब्द से। कहते हैं कार्य के अभाव में, यानी काम की कमी थी, काम की कमी में या काम की कमी की वजह से अहम एतस्यै, मैं इसके लिए, मैं इसके लिए कार्यम एव अन्वेष्यामि स्म, मैं इसके लिए कार्य का, मैं इसके लिए कार्य को ही अन्वेषण यानी ढूंढ रही थी। अन्वेषण करना का अर्थ क्या होता है, ढूंढ रहा, ढूंढ रही थी। मैं क्या कर रही थी, इस मैं एतस्यै इसके लिए कार्य को ही ढूंढ रही थी। येन कहते हैं, येन भवत सदृश्यम, कहते हैं येन का अर्थ क्या हुआ, कहते हैं जिस, जिससे, येन का अर्थ क्या हुआ, जिससे भवत सदृशानाम, जिससे आप जैसे लोगों का, भवत सदृशानाम, भवत शब्द का अलग निकालिए, भवत अलग हो जाएगा और सदृशानाम अलग निकाल लीजिए, यानी आप जैसे लोग, सदृश का अर्थ क्या होता है, जैसे आप जैसे, सदृश यानी एक समान, ठीक है, आपके जिस प्रकार के, आप ही जैसे कई लोगों की बात हो गई तो कहती हैं जिससे, ये इनका अर्थ क्या हुआ, जिसके द्वारा भवत सदृश, भवत सदृशानाम, आप जैसे, आप जैसों का कार्य प्रचलित, जिससे आप जैसे लोगों का काम हो जाता है, और अस्मद सदृशानाम, और अस्मद यानी हम जैसे, हम जैसे, हम जैसों का क्या होता है, गृह संचालनाय च धनस्य व्यवस्था भवेत्।
और हम जैसों की क्या होती है, और हम जैसों के घर का संचालन और धन की व्यवस्था होती है। कहते हैं वो कह, उसने कहा कि ईशा यह एक घर का संपूर्ण कार्य करती थी। वह परिवार अधुना अब विदेशम प्रति प्रस्थितः, वह अब, वह परिवार अब विदेश की ओर चला गया है। कार्याभावे, कार्य के अभाव में, अहम एतस्यै, मैं इसके लिए कार्यम अन्वेष्यामि, मैं कार्य का अन्वेषण कर रही, कार्यम एव अन्वेष्यामि, कार्य ही ढूंढ रही थी, जिससे भवत येन यानी जिसके द्वारा भवत सदृशानाम आप जैसे लोगों का कार्य प्रचलित, आप जैसे लोगों का काम हो जाता है, और अस्मद सदृशानाम हम जैसे लोगों का गृह संचालनाय, घर संचालन के लिए और घर संचालन के लिए और धन की व्यवस्था हो जाती है, घर संचालन की व्यवस्था और धन की व्यवस्था हो जाती है। तो आगे कहती है मालिनी, परम एतत्तु, कहते हैं परम एतत् तु। अब परम एतत्तु शब्द किससे मिलकर बना है हमारा? परम यानी लेकिन, एतत् तु यानी लेकिन यह तो, परम एतत् तु शब्द किससे मिलकर बना है? परम एतत् तु, लेकिन, परम का अर्थ क्या होता है? लेकिन, लेकिन, लेकिन यह तो कहते हैं सर्वथा अनुचितम, सर्वथा अनुचित है। अब ये अवग्रह चिन्ह बच्चों को परेशान करता है कि ये होता क्या है, ये हमारा अ होता है। क्या होता है? अ, जो पूर्व रूप संधि और एक हमारी विसर्ग में भी उत्व संधि होती है, उसकी वजह से ये यहाँ पे आ जाता है। ठीक है, तो कहते हैं परम एतत्तु, लेकिन यह तो सर्वथा अनुचितम, सर्वथा यानी सब प्रकार से अनुचित है। मालिनी कहती है परम एतत्तु, लेकिन यह तो सर्वथा अनुचितम, बिल्कुल अनुचित है, बिल्कुल गलत है। किम ना जानासी, क्या नहीं जानती हो कि शिक्षा तु, शिक्षा तो सर्वेषां बालकानां और सर्वासां बाल बालिकानां। अब देखिए यहाँ पे दो शब्द आए हैं, विशेषण विशेष्य, पहले अर्थ बता दें फिर इसके बाद हम वो भी चीज बताएंगे। लेकिन यह तो सर्वथा अनुचितम, किम ना जानासी, क्या नहीं जानती हो कि शिक्षा तो सर्वेषां बालकानां, सभी बालकों की, और, और का अर्थ कहां से लगाया हमने? चा से, और सर्वासां बालिकानां, और सभी बालक बालिकाओं का मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार है। क्या यह नहीं जानती हो, क्या नहीं जानती हो कि शिक्षा तो सभी, सभी बालकों का और सभी बालिकाओं का मौलिक अधिकार है। दर्शना कहती है महोदय, अस्मद सदृशानाम, हम सदृशानाम, सदृश यानी जैसे, जैसों का, हम जैसों का तो मौलिक अधिकारः केवलम स्वोदर पूर्तिरेव अस्ति, स्व उदर पूर्ति ही है। अभी हम तोड़ के बताएंगे उसको तो आपको पूरा मीनिंग क्लियर हो जाएगा। एतस्य व्यवस्थायाई, इसकी व्यवस्था के लिए ही अहम सर्वस्मिन दिने, पूरे दिन में, पूरे दिन में पंच षड ग्रहाणाम, पांच छह घरों का कार्यम करोमि, पांच छह घरों का काम करती हूँ। अब यहाँ पे हम आपको दो चीज तीन चीजें बताने वाले थे, ग्रामर की हैं, उनको जब समझ लेते हैं हर चीजें आसान हो जाती हैं। हमने आपको बताया कि इस पाठ में विशेषण विशेष्य बहुत आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए सभी बालकों का, अब यहाँ पे क्या लिखा था, बालकों का और बालिकाओं का, लेकिन सभी शब्द दोनों की विशेषता बता रहे थे कि सभी बालकों का और सभी बालिकाओं का। कैसी बालिकाओं का? बोले सभी बालकों का और सभी लड़कियों, सभी लड़के और सभी लड़कियां। अब लड़के और लड़की शब्द में देखिए यहाँ पे दोनों में षष्ठी विभक्ति लगी है, बालका नाम बालिका नाम। तो यहाँ पर जो सभी शब्द, सभी शब्द किससे मिलकर बनता है? सर्व, सर्व यानी सभी। तो वो भी जो आए सर्व शब्द के भी विशेषण आए, तो ये बालका नाम के लिए सर्वेशाम आया, षष्ठी विभक्ति पुल्लिंग वाला बहुवचन का रूप, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का पुल्लिंग वाला रूप यहाँ पर आया। सर्वेशाम कौन सा आया? षष्ठी विभक्ति बहुवचन का, और वो भी पुल्लिंग वाला। और यहाँ पर भी जो सर्व का रूप आया वो कैसा आया? षष्ठी विभक्ति बहुवचन, क्योंकि यहाँ पे षष्ठी विभक्ति बहुवचन लगी हुई थी और ये स्त्रीलिंग है, तो इसका भी जो विशेषण सर्व शब्द बना वो कैसा बना? षष्ठी विभक्ति बहुवचन का स्त्रीलिंग वाला। तो देखिए आप सभी बालक सभी बालिका, ये सभी जो शब्द है किसके हिसाब से? विभक्ति वचन और लिंग के हिसाब से बदल गया। लड़के थे पुल्लिंग थे, पुल्लिंग थे ये, षष्ठी विभक्ति थी और बहुवचन था इसमें, तो यहाँ पे जो सर्वेशाम शब्द आया वो भी कैसा आया? षष्ठी विभक्ति बहुवचन का पुल्लिंग वाला आया। ठीक। और अच्छा यहाँ पर जो हमने आपको बताया कि सोदर पूर्ति रेवास्ति, ये जो शब्द बनकर मिलकर बना हुआ है किन से मिलकर बना है, इसको देखिए क्या होता है, कोई भी बड़ा शब्द हो उसको अपन तोड़ के देख लेते हैं तो उसका अर्थ जल्दी समझ में आ जाता है। तो यहाँ पे ये जो लिखा है सोदर पूर्ति रेवास्ति, तो ये किस किस शब्दों से मिलकर बना है? स्व उदर पूर्ति ही एव और अस्ति। अब आप देखिए इसमें कितने सारे शब्द छुपे हुए थे और ये सभी शब्द कैसे संधियों से मिलकर बने थे। स्व यानी अपने, उदर का अर्थ होता है पेट, पूर्ति यानी भरने के लिए, और एव का अर्थ हुआ ही और है। तो कहते हैं, अब वो क्या कह रही थी दर्शना, कहती है महोदय कि मैडम अस्मत् सदृशा नाम, यानी हमारे जैसे लोगों के तो तो मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार केवलम, मौलिक अधिकार केवल स्व उदर पूर्ति एव अस्ति, अपना पेट भरना ही है। अब आ गया स्वोदर पूर्ति रेवास्ति का अर्थ। यहाँ पर कौन सी हुई है? यहाँ गुण संधि हुई है, आ और उ के मेल से यहाँ पे ओ की मात्रा बनी, ठीक है, उ का लोप हो गया, ओ की मात्रा वा में लग गई तो ये सो बन गया, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ? स्व उदर पूर्ति दोनों को साथ में लिख दिया, ठीक है। जब दोनों साथ में आए स्वदर पूर्ति, फिर इसके बाद में यहाँ पर हमारे पास आई विस्व विसर्ग संधि की रत्व संधि, जहां पर विसर्ग हमारा र में परिवर्तित हुआ और वो भी आधे रा में होता है। आधे रा में होने से उसमें ए की मात्रा लग गई तो र क्या बन गया हमारा? रे, यानी ये ए लोप हो गया। तो यहाँ देखिए पूर्ति शब्द के बाद में रे लगा हुआ है। फिर इसके बाद में क्या हुआ? इसके बाद में यहाँ पर कौन सी हुई? व में छुपा हुआ अ, इस आ से मिला तो यहाँ पर बड़े आ की मात्रा बन गई, तो इसका हुआ लोप और बड़े आ की मात्रा यहाँ पर आ गई, तो देखिए वाह हमारा बड़ा बन गया। तो कौन कौन सी संधियां हुई यहाँ पर? हमारे पास यहाँ हुई हमारी गुण संधि, यहाँ उदर पूर्ति शब्द साथ में लिया गया, ठीक है, और यहाँ पर कौन सी हुई? रत्व संधि हुई जिससे कि रे बना, और यहाँ पर हमारी दीर्घ संधि हुई जिससे कि दो आ के मिलने से यहाँ पर हमारा वा शब्द बन गया। तो स्व कहते हैं स्वोदर पूर्ति रेवास्ति, यानी अपने उदर की पूर्ति ही है, अपने पेट, अपना पेट भरना ही है हम लोगों का तो मौलिक अधिकार यह है। एतस्य व्यवस्था, यही इसके काकी के का अर्थ क्यों लगा रहे हैं? षष्ठी विभक्ति लगी है। इसकी व्यवस्था के लिए, व्यवस्था शब्द में चतुर्थी विभक्ति लगी है, के लिए का अर्थ आ गया। इसकी व्यवस्था के लिए, एव का अर्थ होता है ही, इसकी व्यवस्था के लिए ही अहम यानी मैं, सर्वस्मिन दिने पूरे दिन में, पूरे दिन में पंच षड गृहाणाम पांच छह घरों का कार्यम करोमि, कार्य करती हूँ। अब वो अपनी बात बताती है कि उनने कहा कि सभी, जब मालिनी कहती है कि परम एतत् तु सर्वथा अनुचितम, लेकिन यह तो सर्वथा अनुचित है, किम ना जानासि, क्या तुम नहीं जानती हो कि शिक्षा तो सर्वेषां बालकानां, शिक्षा तो सभी बालकों का, सर्वाशा सर्वाषां बालिकानां, सभी बालिकाओं का चा मौलिक अधिकार, सभी बालक और बालिकाओं का मौलिक अधिकार है। तो दर्शना कहती है महोदये अस्मद सदृशानाम, हम जैसों का तो मौलिक अधिकार केवलम स्वोदर पूर्ति रेवास्ति, स्व उदर पूर्ति ही है। एतस्य व्यवस्था ही, जिसकी व्यवस्था के लिए ही अहम मैं सभी दिन, कहते हैं सर्वस्मिन दिने पूरे दिन में पंच षड गृहाणाम, पांच छह घरों का, गृह शब्द में नाम लगा हुआ है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन, पांच छह घरों का कार्यम करोमि, कार्य करती हूँ। ठीक है, अब ये देखिए हमने तोड़ के बताया शब्द, तो अब आपको अर्थ समझ में आ गया कि कौन कौन से शब्दों से कहाँ कहाँ हमारा अर्थ निकल के आ रहा है।
अब दर्शना कहती है, अब फिर अपनी बात को रखते हुए कहती है, मम रुग्णः पति, मेरा जो पति है वो कैसा है, रुग्णः, रोगी है, मतलब उनको कोई रोग है, इसलिए तू, इसलिए वह तो किंचिदपि यानी कुछ भी। अब किंचिदपि शब्द किससे मिलकर बना है, किंचित और अपि शब्द से, तो जिसका अर्थ निकलता है कुछ भी। अब देखिए ये बन मिलकर बना है हमारा किंचित और अपि शब्द से। अब यहाँ पे कौन सी संधि हुई है, यहाँ पे हमारी व्यंजन की एक जशत्व संधि होती है, जिसमें कि कहते हैं कि व्यंजन के पहले अक्षर, अब व्यंजन वर्ग के व्यंजन जब हमारे शुरू होते हैं, आपने क ख ग घ पढ़े होंगे, उसमें जब हम ज्ञा तक पढ़ते हैं तो उसमें हमें पांच वर्ग मिलते हैं। पांच वर्ग यानी पांच समूह मिलते हैं। कौन से? का वर्ग मिलता है, चा वर्ग मिलता है, टा वर्ग मिलता है, ता वर्ग मिलता है, पा वर्ग मिलता है। अब ये उनमें सभी में देखो तो पांच पांच अक्षर होते हैं, का खा गा घ ङ च छ ज झ य ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म। तो इन पांचों वर्गों के पहले अक्षर ले लीजिए, कचट तप, क च ट तप। कचट तप के बाद कोई स्वर व्यंजन लिखा हुआ हो तो वो पहला अक्षर अपने ही वर्ग के, यानी इसका वर्ग कौन सा है, त थ द ध और न। अगर इसके बाद में यानी जहां संधि हो रही हो और वहां पे इस पहले अक्षर के बाद में अगर कोई स्वर या व्यंजन आ जाए, कोई भी स्वर व्यंजन हो, फर्क नहीं पड़ता है, तो ये जो ता होता है वो किसमें बदल जाता है, अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल जाता है। हमारा पहला अक्षर तीसरे अक्षर में बदल जाता है, तो ता हमारा दा में बदल गया। और दा में जैसे ही बदला और दा कैसा बना, वो आधा दा बना। और आधा व्यंजन हमने आपको बताया कि आधे व्यंजन के बाद अगर कोई बिल्कुल स्वर लिखा हुआ है तो वो चुंबक की तरह उसको खींच लेता है और वो उसमें मिल जाता है आके। तो दा में जब आ मिला तब हमारे साथ पास साथ में ये पूरा सामने ये दा पूरा लिखा गया। हमेशा हमने ये चीज आपको बताई है कि आपको जो भी स्वर दिखाई देते हैं आपकी वर्णमाला में लिखे हुए पूरे, वो अपने आप से पूरे कभी नहीं होते हैं। तो किंचिदपि शब्द किससे मिलकर बना, किंचित और अपि से, यानी कुछ भी। अपि का अर्थ क्या होता है, भी, ठीक है। अच्छा, व्यंजन की जो बात बता रहे थे वो हमेशा ध्यान रखिएगा कि जैसे वर्ण वर्णमाला में आपको ये क पूरा दिखता है तो ये अपने आप से पूरा नहीं हुआ है। इसमें जब ये हमारा कौन सा छोटा अ आके मिला तब ये जाके हमारे सामने पूरा हुआ। अगर इसमें आ नहीं मिलाते तो या तो हमें ये आधा का ऐसा दिखता या हलंत के साथ में दिखता, पूरा कभी नहीं दिखेगा। पूरा व्यंजन हमारा आ के साथ में ही होता है। तो यहाँ पर भी ये किंचित द आधा था उसमें आगे वाला आ मिला, अपी का, अपी का अर्थ भी वो मिला, तब हमारे सामने ये दा हमारा पूरा आया। ठीक है, तो लिखा है मम रुग्णः पति, मेरा जो पति है वो रोगी है, इसलिए तो किंचिदपि कुछ भी कार्यम ना करोति, इसलिए वो काम कुछ भी काम नहीं करते हैं। अतः इसलिए अहम यानी मैं और मम पुत्री, मैं और मेरी पुत्री च मिलित्वा, मैं कहती है मैं और, अब और शब्द कहां से आया, यहां से पहले अर्थ निकालेंगे। मैं और मेरी पुत्री मिलित्वा यानी मिलकर। अब इसमें क्या लगा हुआ है हमारा, त्वा प्रत्यय लगा हुआ है। हमने आपको बताया एक त्वा प्रत्यय जो होता है जिसका जो कहीं पे भी किसी धातु में लग जाता है तो वहां पर अर्थ निकलता है कर या कर के। ठीक है, अब मिल में त्वा लग गया यानी मिल करके। ठीक है, इसलिए मैं और मेरी पुत्री मिल करके परिवारस्य परिवार के भरण पोषणम कुर्वः, भरण पोषण करते हैं। मैं और मेरी पुत्री मिलकर अपने परिवार का, परिवार शब्द में स्या लग गया, काकी के का अर्थ बनेगा, कहेंगे परिवार का भरण पोषण करती हैं। अब आगे देखते हैं, लिखे हैं अस्मिन यानी इस, अस्मिन का अर्थ क्या हुआ, इस महार्घ कहते हैं महार महा, अब यहाँ पे भी देखिए घटा काले, महारगता काले का अर्थ क्या हुआ, महान यानी महंगाई, महंगाई को कहेंगे महारगता काले यानी काल में, इस महंगाई के समय में मूलभूत कहते हैं मूलभूत आवश्यकता नाम। अब यहाँ पर भी देखिए आवश्यकता शब्द यहाँ पर आ हमारे यहाँ छुप गया, मूलभूतावश्यकता, मूलभूत में से क्या करेंगे हम, आवश्यकता को अलग निकालेंगे तो हमारा अर्थ सही निकल जाएगा। ये दो शब्दों से मिलकर बना है मूलभूत और भूत शब्द में यहाँ पे कौन सी हुई है हमारी दीर्घ संधि हुई है, जहां में ता में छुपा हुआ अ आगे वाले आ से मिला। अभी हमने बताया था ना कि व्यंजन जो पूरा दिखे समझ लेना उसमें आ लगा हुआ है, तो ये अ इस आ से मिला तो एक बढ़िया की मात्रा बनी, दीर्घ संधि का नियम लगा जिसमें कि ये दोनों छुप गए और ये एक बढ़िया की मात्रा इसमें लग गई। तो यहाँ पे देखिए भूता शब्द लगा हुआ है। ठीक है, कहाँ से आया, दीर्घ संधि से। मूल शब्द क्या है इसका, मेन जो सही शब्द है, अगर इसमें संधि ना की जाए तो ये क्या निकल के आएगा कि महार कहते हैं महारगता काले यानी इस महंगाई के समय में मूलभूत आवश्यकता नाम कहते हैं मूलभूत आवश्यकताओं के लिए ही धनम पर्याप्तम ना भवति, धन पर्याप्त नहीं होता है। तो कथम इस महंगाई के समय में वो कह रही है कि मूलभूत आवश्यकताओं के लिए ही धन पर्याप्त नहीं होता है, तो फिर तरही का अर्थ क्या हुआ, तो फिर कथम यानी कैसे, विद्यालय शुल्क, विद्यालय की शुल्क यानी हमारी स्कूल की फीस, गणवेश यानी जो यूनिफॉर्म जो आप पहनते हो, कहते हैं गणवेश, पुस्तका कहते हैं पुस्तका अन्यादीनी, पुस्तक आदि, पुस्तक आदि क्रेतुम, क्रेतुम यानी क्री धातु का अर्थ होता है खरीदना, क्रेतुम तुमुन प्रत्यय लगा तो उसका अर्थ निकल गया हमारा के लिए, खरीदने के लिए धनम कहते हैं धनम आनेश्यामी, धन कहाँ से आएगा। कहते हैं कि मूल इस महंगाई के समय में मूलभूत आवश्यकताओं के लिए ही धनम पर्याप्तम न भवति, धन पर्याप्त नहीं होता है, तो फिर कैसे विद्यालय की शुल्क, गणवेश और पुस्तक आदि नाम क्रेतुम धनम कहते हैं धनम आनेश्यामी, धन आएगा। आगे फिर मालिनी कहती है अहो अरे अज्ञानम भवत्याह, यानी तुम्हारा ये अज्ञान है, तुम्हारा ये अज्ञान है, किम ना जानासी, क्या नहीं जानती हो कि कहते हैं नवोत्तर, कहते हैं नव उत्तर यानी नव किसके बाद में, द्वे सहस्त्र। देखिए यहाँ पे हमारा जो सन बना हुआ है, सन भी देखिए कितने अच्छे तरीके से बताते हैं। नव का अर्थ हुआ नौ, उत्तर यानी बाद में, नौ हुए बाद में, कितने नौ किसके बाद हुए, द्विसहस्त्र। द्वि का अर्थ होता है दो और सहस्त्र का अर्थ होता है हजार, और दो हजार के बाद उसमें क्या कह रहे हैं, नव उत्तर यानी नौ उसमें बाद में और जोड़ दिए जाएं तो कितने हो जाते हैं हमारे दो हजार नौ यानी टू थाउजेंड नाइन। अब लिखा है, वो कहती हैं अहो अज्ञानम भवत्या, तुम्हारा ये अज्ञान है, किम ना जानासी, क्या तुम ये नहीं जानती हो कि नवोत्तर द्विसहस्त्र तमे वर्षे यानी दो हजार नौ वर्ष में सर्वकारेण, सर्वकार किसको कहा जाता है, सरकार को। सर्वकार का अर्थ क्या होता है हमारा सरकार, और उसमें क्या लग गई है हमारी तृतीया विभक्ति लग गई, एन शब्द, जिसका अर्थ निकल रहा है के द्वारा, यानी सरकार के द्वारा सर्वेषां बालकानां सभी बालिकाओं के और सर्वासां बालिकानां और सभी लड़कों के और लड़कियों के लिए शिक्षायाः यानी शिक्षा को मौलिक अधिकारस्य घोषणा करता, मौलिक अधिकार घोषित कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है, किसके द्वारा, दो हज़ार नौ में सरकार के द्वारा सभी बालकों और सभी बालिकाओं के लिए शिक्षा का मौलिक अधिकार की घोषणा की है। आगे देखते हैं, मालिनी कहती है यद अनुसारम, यद अनुसारम किस शब्द से मिलकर बना है, यत और अनुसारम।
जिसका अर्थ निकलता है जिसके अनुसार, यद अनुसारम जिसके अनुसार, षड वर्षेभ्यः कहते हैं छह वर्ष से आरभ्य। षड वर्षेभ्य किस शब्दों से मिला, मिलकर बना? षट और वर्षेभ्य। यहाँ पर भी हमारी जशत्व संधि का नियम लगा है। यहाँ पे ये षट का अर्थ होता है छह और यहाँ लिखा है वर्षेभ्यः, ठीक है। अब जब इनको मिलाया गया तो ट हमारा किस में बदल गया? ट का तीसरा वर्ण कौन सा होता है? ट ठ ड, तो ट हमारा यहाँ पर ड में बदल गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये ड लिख दिया। अब या तो इसको ऐसे अलग-अलग करके भी लिख सकते हैं और इसको जब मिलाकर लिखते हैं तो ये जो वा होता है वो इसके नीचे आ जाता है। तो इस प्रकार से ये आपको जो रूप दिख रहा है वो किन शब्दों से मिलकर बना है? षड और वर्षेभ्यः, यानी छह वर्षों से, छह वर्षों से आरंभ, यानी छह वर्ष से शुरू होकर चतुर्दश वर्ष पर्यंतम। चतुर्दश, चतुर्दश का अर्थ क्या हुआ? चतुर का अर्थ क्या हुआ? चार, और दश का अर्थ हुआ, दस का तो अर्थ दस होता ही है। तो चतुर्दश का अर्थ क्या हुआ? दस में चार जोड़ दीजिए, कितने बने हमारे? चौदह। कहते हैं चतुर्दश वर्ष पर्यंतम, यानी छह वर्ष से आरंभ होकर चौदह वर्ष पर्यंत तक, यानी चौदह वर्ष तक सर्वे बालाः, सभी बालकों को समीपस्थम स्व, कहते हैं सर्वकार्यम, समीप स्थित, समीप में स्थित यानी पास में जो स्थित हो, पास में जो विद्यालय हो, कैसा विद्यालय? सर्वकार्यम विद्यालयम, सरकारी विद्यालय में प्राप्य न केवलम, प्राप्त करना, क्या प्राप्त करना? उनको उसमें भर्ती करवाना, ना केवलम निशुल्क, ना केवल निशुल्क है, शिक्षाम एव, शिक्षा, शिक्षामेव शब्द किससे मिलकर बना है? शिक्षाम, शिक्षाम और एव से। तो यहां पर क्या हुआ हमारा, ये मां में ए जुड़ गया तो शिक्षामेव बन गया। कहते हैं प्राप्त करना, सर्वकार्य विद्यालय को प्राप्त करना ना केवल निशुल्क हो गया है, शिक्षा भी, शिक्षाम एव, शिक्षा ही प्राप्स्यन्ति अपितु निशुल्क, शिक्षा प्राप्त करना केवल निशुल्क नहीं हो गया है, जबकि निशुल्क गणवेशम पुस्तकानि पुस्तक स्यूतम, निशुल्क क्या क्या मिलने लगा है? कह रहे हैं गणवेश यानी आपकी यूनिफॉर्म, पुस्तकानी आपकी जो किताबें लगेंगी वो, पुस्तक स्यूतम, पुस्तक स्यूत किसको कहा जाता है? स्यूत का अर्थ होता है थैला और पुस्तक का अर्थ हुआ किताबें, किताबें रखने का बैग। कहते हैं पुस्तक स्यूतम। पादत्राणाम का अर्थ होता है पैरों में पहनने वाले जूते, और मध्यान्ह भोजनम, और मध्यान्ह भोजन, मध्याह्न का अर्थ क्या होता है? हमारा दिन के दोपहर के बीच का समय। कहते हैं मध्यान्ह भोजनम, मध्यान्ह भोजन का अर्थ हुआ दोपहर का भोजन, और छात्रवृत्तिम, और छात्रवृत्ति इत्यादिकम, छात्रवृत्ति आदि सर्वम एव, सब ही प्राप्स्यन्ति, प्राप्त कर सकेंगे।
तो क्या क्या कर सकते हैं? कहते हैं केवल निशुल्क शिक्षा ही प्राप्त नहीं कर सकते हैं, जबकि निशुल्क गणवेश, पुस्तकानि, पुस्तक स्यूतम, पादत्राणाम, मध्याह्न भोजनम, छात्रवृत्तिम इत्यादिकम सर्वमेव प्राप्स्यन्ति। ये सभी चीजें निशुल्क प्राप्त करेंगे, ऐसा उन्होंने बताया। तो दर्शना कहती है अप्यमेवम, अप्यमेवम शब्द मिलकर बना है अपि एवं। अच्छा, अभी जब तक अपि हमारा किसी भी शब्द के बाद में लग रहा था तब इसका अर्थ निकल रहा था भी, लेकिन जब अपि हमारा किसी भी शब्द के शुरुआत में आ जाता है तब वो क्या का अर्थ बताने लगता है। अब आप बताएंगे ऐसा क्यों हुआ? तो ऐसा इसलिए हुआ कि आपने देखिए कई बार आपने इंट्रोगेटिव सेंटेंस अपने इंग्लिश में पढ़े होंगे, तो जैसे आपके सामने लिखा होता है दिस इज अ बॉय, ठीक है, तो ये सिंपल आपका सेंटेंस होता है जिसका मतलब होता है ये एक लड़का है। लेकिन वही जो इज, ये है का अर्थ बता रहा है बीच में, लेकिन इसी इज को जब बीच में लग, पहले लगा दिया जाता है बीच से उठा के, तब ये क्या बन जाता है, इज दिस अ बॉय. तो हम इसको क्या बनाते हैं, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस बन जाता है। तो ये इज जो होता है वो क्या का अर्थ बताने लगता है। यहाँ पर भी यही हुआ, यहाँ पर ये जो अपि शब्द है, अप्यम एवं किससे मिलकर बना हमारा, अपि और एवं से। किससे मिलकर बना, अपि और एवं से। यहाँ पर हमारी कौन सी संधि हुई, यण संधि हुई। यण संधि में क्या हुआ, यण संधि को हमने आपको कई बार बताया है कि छोटी ई, छोटा उ, ई उ री री, शब्द का अंत किससे हो रहा हो, ई उ री री से हो रहा हो, और उसके बाद कोई भी भिन्न स्वर हो, यानी ई जैसा ई नहीं दिखना चाहिए आगे, उ जैसा उ नहीं दिखना चाहिए, री जैसा री नहीं होना चाहिए, री जैसा री नहीं होना चाहिए। तो हमारी जो ई उ री री है वो किस में बदल जाते हैं, वो हमारे ई या में बदल जाती है, उ वा में बदल जाती है, री रा में बदल जाती है और री हमारी ला में बदल जाती है। तो यहाँ पर भी ऐसा हुआ कि छोटी ई की मात्रा से अंत हो रहा था यहाँ पे शब्द, और यहाँ पे क्या था हमारा ए लिखा हुआ था, ई नहीं था, असमान स्वर था, यानी समान नहीं था, एक जैसा दिखने वाला नहीं था, इसीलिए जो हमारी छोटी की मात्रा है उस वो पा में से अलग हो गई, अलग हो गई तो पा हमारा आधा रह गया। हमने आपको बताया कि कोई भी स्वर जब तक जुड़ा रहता है तब तक ये अक्षर पूरा दिखता है। जैसे ही हमारा क्या हुआ, स्वर अलग हुआ, व्यंजन आधा। अब ई किस में बदली, आधे या में। ध्यान कीजिएगा ई या में बदलती है लेकिन वो भी आधे में बदलती, पूरे में नहीं बदलती। अब यहाँ पे क्या लिखा था, एवं लिखा था। अब इनका रूप परिवर्तित होके क्या बना, अप्य, और ये बन गया हमारा एवं। अब यहाँ पर क्या होगा, ये आधा व्यंजन इस स्वर को अपने पास में खींच लेगा और यहाँ पे या हमारा किस क्या हो जाएगा, एक ही मात्रा के साथ में बन जाएगा अप्येवम। क्या बन जाएगा, अप्येवम। तो देखिए ये हमारा रूप बना हुआ है, कहाँ से मिला, हमारी यण संधि से, जिसका अर्थ है अपि एवं। तो अच्छा, अब इसका अर्थ क्या निकला बता देते हैं। अपि का अर्थ हुआ क्या और एवं का अर्थ होता है इस प्रकार। क्या ऐसा है या क्या इस प्रकार से, क्या इस प्रकार ऐसी बात है। आश्चर्येण मालिनी पश्यति, आश्चर्य के द्वारा मालिनी देखती है, क्योंकि दर्शना कहती है अपि एवं, अच्छा क्या ऐसा है, तो आश्चर्येण मालिनी पश्यति, आश्चर्य के द्वारा मालिनी देखती है। मालिनी कहती है हाँ, आम का अर्थ हुआ हाँ, वस्तुतः एवं, बिल्कुल ऐसा ही है। एवमेव, एवमेव शब्द में किससे मिलकर बना है, एवं और एव से, यानी इस, इस प्रकार का ही है, ऐसी ही बात है। उसने कहा क्या ऐसा है, तो आश्चर्य मालिनी पश्यति, आश्चर्य के द्वारा मालिनी देखती है और मालिनी कहती है हाँ वस्तुतः एवमेव, ऐसा ही है। तो दर्शना कहती है कृतार्थम प्रकटयन्ति। अब जब दर्शना को ये पता चला कि विद्यालय में हर चीज मुफ्त में मिल रही है छह से लेके चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए, तो अब दर्शना क्या करती है, कृतार्थम यानी धन्यवाद को प्रकटयंती, प्रकट करती हुई कहती है अनुग्रहितास्मि, अनुग्रहित हो गई मैं महोदय, महोदय मैं कैसी हो गई, अनुग्रहित हो गई हूँ। एतत् बोधनाय, यह बोधन यानी जानना और बोधनाय जान करके, ऐसा जान करके मैं कैसी हो गई हूँ, अनुग्रहित हो गई हूँ। अहम मैं अद्यैवास्या, अब अद्यैवास्या किन शब्द से मिलकर बना, अद्य, अद्य का अर्थ हुआ आज। देखिए किसी शब्द का क्या, अब जैसे हम आपसे कह दें कि अद्यैवास्या का अर्थ हुआ, होता है आज ही इसका, तो आप कहेंगे कैसे, अब आप फिर आप इसको रटोगे, आप कहोगे अद्यैवास्या का अर्थ हुआ आज ही इसका, लेकिन आज ही इसका कैसे बना उसको जान लीजिए तो ये रटना नहीं पड़ेगा। अद्य, एव और अस्या, इन शब्दों से मिलकर बना है। अद्य का अर्थ हुआ आज, अद्य का अर्थ क्या होता है आज, एव का अर्थ होता है ही, और अस्या यानी इसका। अब देखा इन तीन शब्दों शब्द मिले थे अद्यैवास्या में, तब ये हमारा शब्द बना था आज ही इसका। अद्य एव अस्या यानी आज ही इसका, मैं आज ही इसका प्रवेश, आज ही इसका प्रवेश समीपस्थे, समीप में स्थित विद्यालय, विद्यालय में कारयिष्यामि, करवाऊंगी। आज ही मैं आज, आज ही इसका प्रवेश समीप स्थित, समीप में स्थित विद्यालय में करवाऊंगी। ठीक है, आगे देखते हैं। फिर पुत्री, अब यहाँ पे जब दर्शना की पुत्री थी, जब उसने इस बात को सुना तो दर्शनायाह पुत्री, दर्शना की ये पुत्री उल्लासेन सह, उल्लास के साथ में कहती है अहम विद्यालय गमिष्यामि, मैं विद्यालय जाऊंगी।
अभी तक क्या कर रही थी, वो दूसरों के घरों में काम कर रही थी अपने घर के पालन पोषण के लिए, और उनके पास इतना पैसा भी नहीं था कि वो सारी चीजें कर पाती, विद्यालय जा पाती। तो जब उन्हें ये पता चला कि जो सरकारी विद्यालय होते हैं उन सब वहाँ पर ये सारी चीजें मुफ्त मिलती हैं, तब अब वो क्या होती है, खुश हो जाती है। और दर्शना की जो पुत्री है उल्लासेन सह, उल्लास के साथ में कहती है अहम विद्यालयम गमिष्यामि, मैं भी विद्यालय जाऊंगी। अहम अपि, मैं भी, अहम अपि शब्द से मिलकर बना है अहम अपि, अहम का अर्थ हुआ मैं और अपि का अर्थ हुआ भी। मैं भी पठिष्यामि, मैं भी पढ़ूंगी। इति उक्त्वा करतल वादन सहितं नृत्यति मालिनी प्रति च कृतज्ञतां ज्ञापयति। इति उक्त्वा ऐसा कहकर, इत्युक्ता किससे मिलकर बना है हमारा, इति उक्त्वा। इति का अर्थ होता है ऐसा, और यहाँ पर उक्त्वा का अर्थ हुआ ऐसा कहकर, ऐसा कहकर मैं भी विद्यालय जाऊंगी, मैं भी पढ़ूंगी। इति उक्त्वा ऐसा कहकर, करतल वादन, कर का अर्थ होता है हाथ, हाथ के ये तल जिसको हम ताली कहते हैं ना, करतल हथेलियां कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, करतल। और वादन का अर्थ होता है बजाना। करतल जब वादन कहते हैं तो उसको क्या कहते हैं, हम ताली कहते हैं। तो कहते हैं करतल वादन सहितम, कर के तलों के वादन के साथ में, मतलब ताली के साथ में, नृत्यति नाचने लगती है, मालिनी प्रति और, और मालिनी के प्रति कृतज्ञ, कृतज्ञता को बताती है, जताती है, प्रकट करती है। तो इस प्रकार से ये जो हमारा पाठ था जिसका नाम था अहमपि विद्यालयम गमिष्यामि, वो किसके लिए था, इस दर्शना की पुत्री के लिए बना हुआ था, जिसमें कि एक निर्धन छात्रा है जो दूसरों के क्या होता है, दूसरों के घरों में काम करती है, वो अब जो महिला है वो भी करती है और उसकी पुत्री भी साथ में करती है। क्यों नहीं पढ़ाई कर पा रही थी? क्योंकि उनके पास इतना धन नहीं था, धन के अभाव में पुत्री विद्यालय नहीं जाती थी, दूसरों के घरों में काम करती थी। तो यहाँ पर मालिनी ने उनको बताया कि आप ऐसा कर सकती हो क्योंकि सरकारी स्कूलों में ये सारी चीज़ें आपको मुफ्त मिलती हैं। तब वो दर्शना की पुत्री उल्लास के साथ में कहती है अहमपि विद्यालयम गमिष्यामि, मैं भी विद्यालय जाऊंगी। इस वाक्य के ऊपर इस पाठ का नाम लिखा गया है, ठीक है। तो इसके साथ में यहाँ पर आपका ये पाठ होता है समाप्त। और अच्छा, यहाँ पर हमारे जो पाठ में कुछ क्रियापद आए थे, यानी काम करने की बातें जो बता रहे थे, जो शब्द, वो कौन-कौन से आए थे, जैसे जानासी, जानासी का अर्थ होता है जानती हो। अच्छा, अव्यय आए हैं, अव्यय कौन-कौन से आए हैं, जैसे प्रति यानी की तरफ, अपि बहुत जगह आया जिसका अर्थ भी है, तरही आया है जिसका अर्थ तो है। अच्छा, शब्दार्थ तो हम साथ-साथ में बताते ही गए हैं। उनको और कौन-कौन से आया था, पृच्छति इसमें ये भी क्रिया आई थी जिसका अर्थ था पूछ रही थी, करिष्यामि यानी करूंगी। अव्यय कौन कौन से हैं, आम, एव, अद्य और स्व। आम का अर्थ हाँ, हाँ, एव का अर्थ ही, अद्य का अर्थ आज और स्व का अर्थ हुआ आने वाला कल।
क्रियापद और कौन कौन से आए थे आपके जिनसे हमें काम होने का बोध हो रहा था? सूचयति यानी सूचना देती है, उद्घाटयति खोलती है, पश्यति देखती है, त्रिपति, यहाँ पे त्रिपति नहीं होगा, तिष्ठति होगा, तिष्ठति। अच्छा, तिष्ठ का अर्थ बैठना भी होता है, किसी जगह पे स्थित होना भी होता है, ठीक है। तो ये नहीं सोचिएगा कि तिष्ठ का अर्थ हर जगह बैठना ही आए, कहीं पे जैसे तिष्ठति खड़ी भी है, किसी एक जगह पे स्थित भी है, उस जगह भी तिष्ठ धातु हमारी लग जाती है। अच्छा, ये तो हम बताते गए, गिरजाया है सेविका यानी गिरजा की सेविका, दर्शना से है दर्शना के साथ, ये सारे शब्दार्थ तो हम साथ साथ में बताते ही गए थे। और ये स्वस्थ होता है अपनी पुत्री की वार्ता, बातचीत, अग्रिम दिने अगले दिन, प्रातःकाले सुबह का समय, षडवादने ही यानी छह बजे पर ही, मालिन्या मालिनी के, गृह घंटी का घर की घंटी, आगंतरम यानी आगे वाले को। इस प्रकार से ये शब्दार्थ तो हमने साथ साथ में हर पैराग्राफ में बताते ही गए और शब्दों का अर्थ भी साथ साथ बताते गए। इस तरह से आपका ये जो नवम पाठ है जिसका नाम था ahamapi vidyalayam gamishyami, ये हमारा हो जाता है पूरा, इसका अनुवाद हो गया। अच्छा, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके अभ्यासों को करवाएंगे, ठीक है, जो आपकी पुस्तक में दिए हुए हैं प्रश्नोत्तर उनको हल करवाते हैं। अच्छा, उसके पहले ये बता देते हैं कि ये सारे वीडियोज आपको हमारी वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे। करना क्या है, गूगल टैब पे जाइए, लिखिए magnet brains dot com, enter करते हैं, वेबसाइट पेज ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए आपने class 7 सेलेक्ट किया तो आपके सामने class 7 के सब्जेक्ट की लिस्ट आ जाती है। अब यहाँ पे आपने संस्कृत पे क्लिक किया तो आपके सामने संस्कृत का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको चैप्टर वाइज वीडियोस मिल जाएंगे। हर चैप्टर की छोटी छोटी प्लेलिस्ट बनी है पूरे, जैसे यूट्यूब पे हम जब सर्च करते हैं तो क्या होता है, सारे वीडियोस एक साथ में मिल जाते हैं। यहाँ पे चैप्टर वाइज छोटी छोटी प्लेलिस्ट में अलग अलग मिलेंगे। चैप्टर वन को खोलेंगे तो सिर्फ चैप्टर वन के जितने वीडियो हैं बस वही दिखेंगे आपको। मान लीजिए आपने क्लिक किया तो थ्री लेक्चर्स की लिस्ट आ जाती है आपके सामने और उसमें मान लीजिए पहला आपने क्लिक किया इसमें टॉपिक तो आपका अनुवाद वाला वीडियो ओपन हो जाएगा, ठीक है। सेकंड अभ्यास पे जाना है तो थर्ड उसमें लिखा होगा अभ्यास, अभ्यास पे क्लिक करेंगे तो अभ्यास पढ़ लीजिए। टॉपिक वाइज किसी चीज को पढ़ना हो तो वेबसाइट से अच्छी कोई जगह नहीं है, ठीक है। तो पढ़ते रहिए magnet brains के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें कि हम अपने अभ्यास कार्यों को करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।